कोरोना वायरस के दैनिक मामलों में उतार चड़हव का सलसला जारी है पिछले 24 घंटे में संक्रमण के 20,346 नए मामले सामने आए बुद्वार के मामले आज रिपोर्ट किये गए मरीजों के संख्या में वड़ोतरी दर्स हुई है कल संक्रमण के 18,088 नए मामले सामने आए थे वहीं संक्रमण मुक्त मरीजों की संख्या बढ़कर एक करोड के पार हो गई है केंद्री स्वास्तमंत्रालाई के आकड़ों के अनुसार पिछे 24 घंटे में कोरोना वायरस के 20,346 नए मामले सामने आए है इस तरह देश में संक्रमणों की संख्या बढ़कर एक करोड 16,869 हो गई वहीं इस दोरान 222 लोगों ने संक्रमण के चलते अपनी जान गवाई इसके बाद मरतकों की संख्या एक लाख पचास हजार 336 हो गई है मंत्रालाई के आकड़ों के अनुसार देश में संक्रमण मुक्त मरीजों की संख्या बढ़कर एक करोड 16,869 हो गई है पिछले 24 घंटे में 19,587 मरीजों ने वायरस को माद दी है और इलाज के बाद ठीक होकर घर लोटे वहीं देश में कोरोना वायरस के सक्रिय मामलों की संख्या लगातार 2,002,005 से नीचे बनी हुई है आकड़ों के अनुसार देश में कोविड-19 के कुल सक्रिय मामलों की संख्या 2,28,083 है जिनका अस्पताल में इलाज जारी है देश में मरीजों के ठीक होने की दर बढ़कर 96.19 प्रतिशत हो गई वही COVID-19 से मृत्तिव दर 1.45 प्रतिशत है वही ICMR के अनुसार 6 जनवरी तक जाचे गए नमूनों की संख्या 17,84,90,95 में है इन में से 9,37,590 नमूनों का सोंबार को परिक्षन किया गया था अगर आपको इन रिपोर्ट पसंद आई तो इसे लाइक और शेय करें साथ ही अवने विउज आमें कमेंट करके जरूर बताएं डेली श्रेंडिंग निउस की रिपोर्ट सब्सक्राइब करें हमारा चैनल ऐसी ही लेटिस्ट और इंट्रस्टिंग निउस के लिए